हेलो दोस्तों, तो आज हम आए हल्द्वानी के वनिकी अनुसंधान में। तो यहाँ पे बहुत सारी वाटिकाएँ हैं। तो सबसे पहले मैं आपको राज्यों की वाटिका में लेके जाती हूँ। यहाँ पे सभी राज्यों के मतलब राज्यों के वृक्ष लगे हुए हैं। जैसे ये त्रिपुरा का राज्य वृक्ष है। उसके बाद आगे चलते हैं, ये है हमारा तमिलनाडु का राज्य वृक्ष, छोटा सा है, बड़ा होगा अभी। उसके आगे चलते हैं तो यह है लक्षद्वीप का राज्य वृक्ष। उसके आगे चलते हैं, उसके बाद हमारा ये है अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड का है। और उसके बाद ये हमारा छत्तीसगढ़ और झारखंड का, ये सभी राज्यों के वृक्ष लगे हुए हैं। ये है हमारा अरुणाचल प्रदेश और असम का शायद। उसके बाद हम और आगे चलेंगे तो ये पुलवामा शहीद वाटिका थी, इसमें उनके शहीदों के ऊपर वृक्ष लगा रखे थे उनके नाम पर। उसके बाद यहाँ अलग-अलग बहुत सारी मतलब वाटिकाएं, बहुत ढेर सारी वाटिकाएं, हर चीज़ की एक अलग वाटिका है। ये तो अभी राज्य की चल रही है, दिल्ली का है राज्य वृक्ष और काफ़ी बड़े-बड़े वृक्ष भी हैं। कुछ वृक्ष अभी न्यू लगाए होंगे तो वो छोटे हैं। ये पुण्यतिथि काकड़ी घाट का कल्प वृक्ष के बारे में थोड़ी जानकारी लिखी है। इसके बाद ये नैमिषारण्य के बारे में जानकारी है, आप इसको रीड कर सकते हैं। मतलब यहाँ पे बहुत सारे पौधों की नॉलेज मिलेगी। ये जितने भी हमारे जो गालवान शहीद वाटिका है तो उनके नाम लिखे थे सबके, और यहाँ पे उनके ही याद में वृक्ष लगाए गए हैं बहुत सारे। और ये तुलसी वाटिका, यहाँ पे इतने सारे तुलसी की मतलब अलग-अलग वैरायटीज थी, कपूर तुलसी और भी बहुत ढेर सारी तुलसी, मतलब हर टाइप की तुलसी यहाँ मिलेगी। ये श्री राम की पंचवटी बना रखी है, यहाँ पे श्री राम की पंचवटी से रिलेटेड सारे पौधे आपको मिलेंगे। आपको पता चल जाएगा कि पंचवटी से रिलेटेड कौन-कौन से पौधे थे। तो मतलब इतने अच्छे से डेकोरेशन करा है कि सारे पौधे भी लगाएं। फिर राम हनुमान जी, ये राम जी की मूर्ति और हनुमान जी की पोस्टर वगैरह सब लगाएं। ये उनसे रिलेटेड ये सारे हमारे पंचवटी के पौधे हैं। जैसे ये आपको नाम दिख रहे हैं, आपको पढ़ने में आ रहा होगा। आप ये सारी जानकारी यहाँ से ले सकते हैं कि पंचवटी क्या थी, ये भी लिखा है, यहाँ पे बोर्ड लगा है और ये भी लिख रखा है। तो पूरी पंचवटी की जानकारी आपको मिल जाएगी। फिर आप थोड़ा आगे चलेंगे, उससे आगे ये महर्षि वाल्मीकि जी थे, इनसे रिलेटेड सारे पौधे मिल जाएंगे। यहाँ पे बहुत ही जो भी लगे होंगे, ये दंडकारण्य है, इसके बारे में लिखी है, इससे रिलेटेड पौधे लगे हुए हैं यहाँ पर। और आगे चलेंगे तो ये हमारे चित्रकूट, चित्रकूट से रिलेटेड जितने भी पौधे हैं। और ये एक हाथी राजा खड़े थे बहुत अकेले में, बहुत अंदर सबसे अकेले में इधर ही खड़े थे। और फिर मुझे अचानक से दिखाई देते हैं और मैं भागी जागे जाती हूँ पितामह भीष्म, जो तीरों का दृश्य दिखाया गया है उनके तीरों पे अ, ये देखिए। और मतलब यहाँ पे जो रिलेटेड है सारे महाभारत के टाइम के पौधे, मतलब जो भी वहाँ पे उस वक्त के मशहूर पौधे थे। फिर ये देखिए, मुझे तो पता भी नहीं था कि हिंदू धर्म, इस्लाम धर्म, सिख धर्म, ईसाई धर्म के भी पौधे होते हैं। और ये हमारी भारत माता थी, इनकी वाटिका थी ये। इस भारत माता में जैसे आम बहुत मशहूर है, आम के ये देवी वाटिका है। देवी वाटिका में देवी से रिलेटेड थे कि मतलब लक्ष्मी माता से कौन सा रिलेटेड है, केले का पेड़ तो केले का पेड़ है, काली माता से गुल्हड़ का पेड़, तो ऐसे थे। फिर ये है कृष्ण वाटिका, तो कृष्ण वाटिका में बैजंती और ये जितने भी हैं मतलब कृष्ण जी से रिलेटेड पौधे लगे हुए हैं। और उसके पीछे शायद शिव वाटिका है, ये बौद्ध धर्म वाटिका है। इसमें देखिए अशोक का पेड़।
जामुन का, साल का वृक्ष बहुत इंपॉर्टेंट है, पीपल का, ये सब बौद्ध धर्म से रिलेटेड है तो ये बौद्ध धर्म की वाटिका हो गई। ऐसे जैन धर्म की वाटिका भी थी, ये देखिए शिव वाटिका पीछे दिख रही है। तो यहाँ पे सारे पौधे हैं, शिव वाटिका में धतूरा है, बेल है और रुद्राक्ष है, रुद्राक्ष के पौधे मतलब सारी चीज़ें। यहाँ पे लो, जो लोग रिसर्च करने आते हैं पौधों पे तो ये रिसर्च सेंटर है उनका। और मुझे तो पता भी नहीं था कि नक्षत्र और राशि से रिलेटेड भी वृक्ष होते हैं, मुझे यहाँ पे जाके पता चला। आप अपनी राशि जो सी है वो देख सकते हैं। ये थोड़ा एंट्री में था, बहुत अच्छा था। ये जब हम एंट्री करते हैं ये तो कंजर्वेशन प्रोजेक्ट लगा रखे हैं यहाँ पे, जितने भी कंजर्वेशन प्रोजेक्ट है उसके बारे में जानकारी दे रखी थी। ये स्टार्टिंग का ही है और इसके अंदर जाने के लिए हमें टेन रुपीज़ का टिकट खरीदना होता है। और ये देखिए क्रोकोडाइल, ओफो एकदम से रियल लग रहा था। अभी देखिएगा आप इसका इतना बड़ा सा मुंह है। और यहाँ पे इसके पास ही कमल खिला रखे थे, एक छोटे से तालाब बना रखा था, उसमें थोड़े छोटे जो कमल अभी खिले नहीं है, खिल जाएंगे कुछ दिनों में ये। ये देखिए आप, बहुत अच्छी, बहुत ही सुंदर वाटिका है। फिर ये मुझे एक टर्टल दिखाई दिया, फिर मैं उसको देखने जा रही थी तो उसके पास मुझे इतने सारे मतलब ये देखा आपने क्रोकोडाइल का मुंह कितना डरावना था ना। ये प्रकृति के संदेश दे रखे हैं, जैसे महादेवी वर्मा ने, रामधारी सिंह दिनकर जी ने यहाँ पे उनकी पोएम्स लिखी हैं प्रकृति के ऊपर। ये गौतम बुद्धा का पार्क एक दूसरा भी है। यहाँ पे ना क्या हुआ था, जब उनके महापरिनिर्वाण हुआ था तो दो साल के वृक्षों के बीच में हुआ था। तो अभी जो पीछे लेटी हुई मूर्ति दिखाई देगी इनके पीछे, ये तो गौतम बुद्ध है, इनके पीछे तो अ, साल के दो वृक्ष लगा रखे हैं, एक पैरों की तरफ और एक सर की तरफ लगा रखा है। ये अशोक और फाहियान के बारे में कुछ रिलेटेड बातें लिखी हैं, उनकी पुस्तकों से जो वृक्ष का वर्णन किया था वो वृक्ष इस अशोक वाटिका में मतलब बुद्ध वाटिका में लगाए गए। यहाँ पे चेयर पड़ी है, आप यहाँ पे थोड़ा देर आराम कर सकते हैं क्योंकि इतनी बड़ी है ये, आप थक जाएंगे। ये है देखिए गौतम बुद्धा की मूर्ति, इसके पीछे और आगे दोनों तरफ साल के वृक्ष लगे हुए हैं। और यहाँ पे एक ये लिखा हुआ था अपो दीपो भवा, ये उनका लास्ट उपदेश था। और ये देखिए कैक्टस, ओफो कैक्टस के तो इतने कांटे वाले पेड़ थे ना, इसके अंदर मैं नहीं गई, मुझे लगा कभी कोई कांटा वाटा लग जाए तो बस। ये मौसम की जानकारी के लिए इन्होंने अपना बना रखा है। और इसके बराबर में ना ये अभी वाटिकाएं मतलब यहाँ पे बनेंगी, यहाँ पे भी पौधे लगा दिए गए हैं। जब वो पौधे थोड़े बड़े हो जाएंगे तो यहाँ पे लगता है कोई नए टाइप की वाटिकाएं बनेंगी। ये देखिए पूरी कहानी लिखी है उनके, जब गौतम बुद्ध अस्सी वर्ष के थे, ये सारी लिखी हुई है। तो I hope बहुत अच्छी वाटिका थी। पौधों की जानकारी चाहिए तो आप यहाँ पे जरूर जाइएगा। Thank you.